सभी भाई बहनों को नमस्कार। मैं हूं राजेश रावत, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Rawat Maths पर। प्यारे मित्रों, हम पढ़ रहे थे नंबर सिस्टम संख्या पद्धति, जिसमें हम दो बातें पढ़ चुके थे। एक तो प्रथम एन प्राकृत संख्याओं का योग ज्ञात करना, एक प्रथम प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के घनों का योग ज्ञात करना। आज हम सीखने वाले हैं प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग ज्ञात करना। एक वो क्वेश्चन करेंगे जो लास्ट वीडियो में मैंने आपको दिया था करने के लिए कि आप करके देखिएगा, गलत होता है कि सही होता है वो बात की बात है, थोड़ा प्रयास कीजिएगा। आशा करता हूँ आपने किया होगा। कमेंट बॉक्स में किसी ने कमेंट तो किया नहीं कि इतना आंसर आएगा, तो एक वो क्वेश्चन मैं आपसे डिस्कस करूंगा। तो चलिए आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। यदि आप चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को देखने के बाद में लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो देखिएगा, हर एक छोटी-छोटी बात कवर करते हुए हम आगे बढ़ेंगे और चीज़ों को सीखते हुए चलेंगे। तो देखिएगा, सबसे पहले मैंने फॉर्मूला लिखा है प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग ज्ञात करने का फॉर्मूला होता है एन कोष्टक n plus one two n plus one upon six. प्रथम एन का मतलब होता है एक से लेकर के एन तक, लगातार एक से लेकर के एन तक की संख्याओं के वर्गों का योग ज्ञात करने का फॉर्मूला होता है एन कोष्टक n plus one two n plus one upon six. ये एन जहां तक प्राकृत संख्या बताएगा उसमें अंतिम प्राकृत संख्या एन है, वो मान उठा के इस फॉर्मूले में रखना है। देखिएगा एग्जाम्पल नंबर एक, पहला एग्जाम्पल है एक की घात दो प्लस दो की घात दो प्लस तीन की घात दो प्लस कहाँ तक, प्लस दस की घात दो। इसका मान अपने को बताना है क्या आएगा। एक से लेकर के दस तक की संख्याएं हैं और इनके वर्गों का योग अपने को बताना है। तो देखिए शुरुआत एक से हो रही है, लगातार चल रही है संख्याएं कहाँ तक, दस तक। तो अंतिम प्राकृत संख्या कौन सी है, अंतिम प्राकृत संख्या है दस। तो n का मान हो गया है यहाँ दस। ये n का मान हम इस फॉर्मूले में रखेंगे तो n की जगह रखेंगे दस इंटू दस प्लस एक कितना हो जाएगा ग्यारह इंटू दो गुणा दस, एन दस है तो दो गुणा दस बीस, बीस प्लस एक हो जाएगा इक्कीस और बट्टा में है छः। अब देखिएगा इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे।
अब देखिएगा, तीन का भाग जा रहा है छः में कितना आएगा दो, और तीन का भाग जा रहा है इक्कीस में कितना आएगा सात। आपकी इच्छा हो रही होगी कि मैं इस दो को और इस दस को काट दूं, नहीं, बट्टा में दो आ जाए तो बट्टा में दो आने का मतलब होता है ऊपर वाली संख्या का हाफ कर देना, आधा कर देना। मतलब दो के भा, दो का भाग देने का मतलब होता है जिस संख्या में दो का भाग देना है उसका आधा करना है। तो यहाँ पे देखिएगा, मैं इस सात की गुणा करता हूँ ग्यारह से, आएगा सतहत्तर, सतहत्तर की दस से गुणा होगी तो आएगा सात सौ सत्तर। और इसमें कितने का भाग देना है, इसमें दो का भाग देना है, मतलब इसका आधा करना है। आराम से आधा कीजिए, सात सौ सत्तर दिख रहा है, सात सौ का अलग भाग मत दीजिए ले जाकर के दो का कि सात सौ सत्तर में दो का भाग देंगे, नहीं भाई नहीं, भाग तो नहीं देना है। डायरेक्ट दो का भाग देने का मतलब समझना है। किसी भी संख्या में दो का भाग देने का मतलब होता है उस संख्या का आधा करना। और ये देखो कितनी आसानी से आधा हो रहा है। सात सौ सत्तर में दो का भाग देना है, मतलब सात सौ सत्तर का आधा करना है। आप बोल रहे हो आधा भी करते चलो ना साथ साथ, कैसे सात सौ सत्तर बोल रहे हो, सात सौ का आधा बोलो ना साढ़े तीन सौ, सत्तर का आधा बोलो ना पैंतीस, साढ़े तीन सौ और पैंतीस कितना होता है, तीन सौ पिचासी होता है। मतलब सात सौ सत्तर में दो का भाग देंगे तो आएगा तीन सौ पिचासी, ये आपका आंसर हो जाएगा। मतलब एक से लेकर के दस तक की प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग आएगा तीन सौ पिचासी। आशा करता हूं बात समझ में आई होगी। नेक्स्ट देखिएगा, प्रथम बारह प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग ज्ञात करना है। कितनी? प्रथम बारह प्राकृत संख्याओं का। अब इसको लिखने की जरूरत नहीं है। प्रथम बारह प्राकृत संख्याएं मतलब एक दो तीन चार से लेकर के कहां तक, बारह तक की प्राकृत संख्याएं लिखनी है और सबके वर्गों का योग बताना है। इसका मतलब अंतिम प्राकृत संख्या क्या है? अंतिम प्राकृत संख्या है बारह। कैसे समझिएगा, ये लिखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट बात को पकड़ा जा सकता है। प्रथम बारह बोला है तो एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, एक से शुरुआत करनी है, तीन का स्क्वायर अप टू कहाँ तक, प्लस बारह का स्क्वायर बारह तक। मतलब अंतिम प्राकृत संख्या कितनी आई है यही पता चल रहा है, बारह है। तो इस बारह को यानी n का मान बारह हो गया, इस बारह को अपने को इस फॉर्मूले में चिपकाना है। n की जगह लिखेंगे बारह गुणा बारह प्लस एक हो जाएगा तेरह गुणा दो गुणा बारह चौबीस और एक कितना हो जाएगा पच्चीस और बट्टा छः। अब देखो छः का भाग बारह में जा रहा है, कितना आएगा, दो आएगा। अब जो नंबर आया उसको मैं लिखता हूँ दो गुणा तेरह गुणा पच्चीस। सुनिएगा मेरी बात को, कैलकुलेशन पे गौर करिएगा।
इस दो की तेरह से गुणा नहीं करेंगे तो इस दो की डायरेक्ट मैं पच्चीस से गुणा करूंगा। दो से गुणा करने का मतलब होता है डबल करना, दो से भाग देने का मतलब होता है आधा करना। तो यहाँ दो से गुणा हो रही है, दो से गुणा करने का मतलब होता है संख्या का डबल कर देना। अगर मैं तेरह से गुणा करूं तो तेरह का डबल कर दूंगा, पच्चीस से गुणा करूं तो पच्चीस का डबल कर दूंगा। अब तेरह का डबल करने से ज़्यादा मज़ा मुझे पच्चीस का डबल करने में आ रहा है। कारण क्या है? क्योंकि जैसे ही मैं पच्चीस का डबल करूंगा तो पचास हो जाएगा, यहाँ पे जीरो दिखेगा मेरे को और कैलकुलेशन आसान होगी इससे। अन्यथा यदि आप छब्बीस लिखेंगे, दो की तेरह से गुणा करेंगे तो छब्बीस आएगा, छब्बीस की फिर आप गुणा करेंगे पच्चीस से, फिर आप कैलकुलेशन में फंसेंगे, आपको गुणा करनी ही पड़ेगी। तो इस गुणा से फिर बचना है आपको। कैसे बचना है सुनिएगा। इस दो की डायरेक्ट गुणा कीजिएगा आप पच्चीस से, क्योंकि दो पाँच से गुणा होगा तो दस बनाएगा, मतलब संख्या के लास्ट में जीरो आएगा। इसलिए मैं दो की पच्चीस से गुणा कर रहा हूँ। पच्चीस से गुणा करने का मतलब है डबल कर दिया पच्चीस का पचास और गुणा में तेरह ही रहा। अब अब तेरह का पहाड़ा मत बोलिए आप कि तेरह की और पचास की गुणा करें तो तेरह का पहाड़ा पांच बार बोल के जीरो लगा दे, ऐसा मत करिए। ये तो चलो छोटी संख्या है, इसकी जगह यदि बड़ी संख्या आ गई तो, जैसे मान लो सिक्सटी नाइन इंटू फिफ्टी ऐसा आ गया तो सिक्सटी नाइन का पहाड़ा तो आता नहीं है आपको। अब क्या करें? तो तरीके ऐसे अपनाओ जो हर जगह आपके आसानी पैदा करे, कठिनाई पैदा नहीं करे। तो देखिएगा तेरह के साथ किसकी गुणा करनी है, तेरह में पचास की गुणा करनी है। अब मेरी बात सुनिएगा, किसी भी संख्या में यदि आपको पचास की गुणा करनी है तो आप पचास की गुणा करिए ही मत। तो एक दूसरा काम कीजिए। दूसरा काम क्या है, किसी भी संख्या में पचास की गुणा करनी है तो आप पचास की गुणा करिए ही मत। मैं बताता हूं वो काम करिएगा। कौन सा काम? जिस संख्या में करनी है, तेरह में करनी है ना पचास की गुणा, तो इस संख्या के दो जीरो लगा दो, तेरह सौ, और अब इसका आधा कर दो। ये बताया है मैंने, डायरेक्ट भी हो सकता है। तेरह में पचास की गुणा करनी है, क्या करना है, तेरह के दो जीरो लगा दो, तेरह सौ, तेरह सौ का आधा करो, तेरह सौ का आधा कितना होता है रे, तेरह सौ का आधा होता है छह सौ पचास। कितना होता है, तेरह सौ का आधा होता है छह सौ पचास, मतलब तेरह सौ में दो का भाग देंगे कितना आएगा, छह सौ पचास। आई बात समझ में? सिक्सटी नाइन इंटू फिफ्टी है, उनहत्तर में पचास की गुणा करनी है, मत कीजिए पचास से गुणा, उनहत्तर के दो जीरो लगा के उनहत्तर का, उनहत्तर के दो जीरो लगा करके उनहत्तर सौ का आधा कीजिएगा, तीन हजार चार सौ पचास आपका आंसर आएगा। क्यों? क्योंकि देखो गुणहत्तर गुणहत्तर सौ, अब इसका आधा करेंगे तो छह हजार दिख रहा है, छह हजार का आधा तो तीन हजार हो जाएगा, और नौ सौ का आधा साढ़े चार सौ हो जाएगा, तीन हजार चार सौ पचास आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। ये फास्ट कैलकुलेशन है। कैसे करनी है? किसी भी संख्या में जब पचास की गुणा करनी है, जैसे मान लो सिंपल सी संख्या ले रहा हूं, सोलह में ही आपको पचास की गुणा करनी है, तो आप क्या करें, सोलह के दो जीरो लगा लें, सोलह सौ हो गया, इसका आधा कर दें आठ सौ, मतलब सोलह के पचास से गुणा करेंगे तो आठ सौ आएगा। इतना आसान है, पचास को काम में नहीं लेना। क्या करना है, सोलह के दो जीरो लगाने हैं, सोलह सौ का आधा कर देना है। जिस संख्या में पचास की गुणा करनी है उस संख्या के दो जीरो लगाइए और आधा कर दीजिए। आधा ये माइंड अपने आप करके देगा आपको, तो आंसर आंसर लिखना है। कितना आएगा बताओ, तेरह में पचास की गुणा करेंगे तो तेरह सौ का आधा करेंगे, चौदह में पचास की गुणा करेंगे तो चौदह सौ का आधा करेंगे। बताओ अब तेरह सौ का आधा कितना होता है, तेरह सौ का आधा होता है छह सौ पचास, साढ़े छह सौ होता है। मतलब एक से लेकर के बारह तक की संख्याओं का योग कितना आएगा, छह सौ पचास। अब देखिएगा तीसरा एग्जाम्पल क्या लिखा है, चार का स्क्वायर प्लस पांच का स्क्वायर कहां तक, दस के स्क्वायर तक का मान बताना है आपको योग के रूप में। प्लस लिखा हुआ है तो योग ज्ञात करना है। चार का स्क्वायर प्लस पांच का स्क्वायर प्लस अप टू कहां तक, प्लस दस का स्क्वायर, यहां तक का योग बताना है आपको। चार से लेकर के दस तक की प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग बताना है। हम तो एक से लेकर के दस तक पूछता तो फॉर्मूला जानते हैं, ये रहा, ये एक से तो नहीं लिखा हुआ, तो एक काम कर देते हैं हम इसमें लगा देते हैं एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, ये अपनी तरफ से जोड़ा है हमने। अब हम एक से लेकर के दस तक की प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग तो निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। क्या क्या निकाल सकते हैं बताओ, कैसे निकाल सकते हैं? दस, अंतिम प्राकृत संख्या दस गुणा ग्यारह गुणा दस का डबल बीस और एक इक्कीस बट्टा छः, ये क्या आया है, ये एक से लेकर के दस तक की प्राकृत संख्याओं का योग आया है। इसमें से अब ये माइनस करना पड़ेगा, ये वाला, ये वाला माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि यहां से यहां तक का बताना है अपने को, तो इधर वाला फिर माइनस करना पड़ेगा। तो माइनस करता हूं एक से लेकर के तीन तक की प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग। तो तीन एन का मान है तीन गुणा तीन से आगे मिलेगा तीन प्लस एक चार गुणा तीन का डबल छः और एक कितना हो गया सात। इस फॉर्मूले में मान रखा है एन की जगह तीन और बट्टा में कितना है, बट्टा में है छः। आशा करता हूं बात समझ में आई होगी। अब देखिएगा, इसको थोड़ी देर पहले ही हमने सरल किया था। तीन का भाग देंगे छः में आएगा दो, तीन का भाग देंगे इक्कीस में आएगा सात, ये आया था सात सौ सत्तर का आधा किया था तीन सौ पिचासी आया था। इसमें से माइनस करना है, तीन का डबल होता है छः, दो से चार को काटा दो, सात की दो से गुणा करेंगे तो आ जाएगा चौदह, मतलब तीन सौ पिचासी से चौदह हटाना है। तीन सौ पिचासी से कितना हटाना है, चौदह हटाना है। तीन सौ पिचासी से पहले दस हटा दो, तीन सौ पिचहत्तर आएगा। अब चार और हटा दो, तीन सौ इकहत्तर आएगा, मतलब तीन सौ इकहत्तर आपका आंसर हो जाएगा। चार से लेकर के दस तक की प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग कितना आएगा, तीन सौ इकहत्तर।
अब देखिएगा क्वेश्चन नंबर चार, जो कि पिछले वीडियो का क्वेश्चन है। वन का क्यूब प्लस थ्री का क्यूब प्लस फाइव का क्यूब अप टू कहाँ तक, प्लस इलेवन के क्यूब का योग ज्ञात करना है। वन का क्यूब प्लस थ्री का क्यूब प्लस फाइव का क्यूब प्लस अप टू कहाँ तक, प्लस इलेवन का क्यूब, यहाँ तक का योग ज्ञात करना है। तो हम घनों के योग वाला फॉर्मूला लगाने की सोचें तो थोड़ा सा गौर करिएगा। घनों का योग ज्ञात करने का फॉर्मूला होता है एन कोष्टक एन प्लस वन बट्टा दो का होल स्क्वायर होता है। ये घनों का योग ज्ञात करने का फॉर्मूला है, पिछले वीडियो में करवाया था आपको। लेकिन ये तो प्रथम एन प्राकृत संख्याओं का था ना, लगातार होनी चाहिए एक से, ये लगातार नहीं है। देखना, एक का क्यूब है, फिर दो को गायब कर दिया, तीन का क्यूब है, चार को गायब कर दिया, पांच का क्यूब है, ऐसे लिखी हुई है। हमें तो एक से लेकर के एन तक का पूछे तब आता है। तो एक काम करते हैं, जो यहां से गायब है उसको हम एक बार लगा देते हैं, पूरा योग ज्ञात करके जो लगाया है उसको वापस घटा देंगे। मतलब मैं ये बोल रहा हूं, ये खाना खाली पड़ा है, इसको भरिए दो की घात तीन प्लस इसको भरिए चार की घात तीन प्लस, ये ऐसे भरते जाएंगे, यहाँ आएगा दस की घात तीन। आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। अब तो कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। कहाँ से कहाँ तक, एक से लेकर के ग्यारह तक की संख्याओं के घनों का योग बताओ। अंतिम प्राकृत संख्या क्या है? अंतिम प्राकृत संख्या है ग्यारह। ग्यारह को पकड़िएगा और इस फॉर्मूले में रखिएगा, ग्यारह गुणा ग्यारह प्लस एक हो जाएगा बारह और बट्टा दो का होल स्क्वायर। अब इसमें से माइनस करना पड़ेगा भाई, क्या माइनस करना पड़ेगा? जो आपने लगाया था ना अपना काम निकालने के लिए, उसको माइनस करना पड़ेगा। क्या लगाया था? दो का क्यूब लगाया था, ओके। चार का क्यूब लगाया था, ओके। छः का क्यूब लगाया था, ओके। इस हिसाब से लास्ट आपने क्या लगाया? दस का क्यूब लगाया था, लगाया। अब देखो ग्यारह, दो का भाग जा रहा है बारह में, कितना आ जाएगा? छः। ये आ जाएगा ग्यारह गुणा छः छियासठ, छियासठ का स्क्वायर माइनस, इससे क्या कॉमन आ रहा है? इससे कॉमन आ रहा है दो की घात तीन। देखो इस सब के पास दो की घात तीन है, तो ये बचेगा एक की घात तीन प्लस ये हो जाएगा दो की घात तीन प्लस ये हो जाएगा तीन की घात तीन और प्लस अप टू ये लास्ट वाला हो जाएगा पाँच की घात तीन। अब देखो ये एक से लेकर के पाँच तक की संख्याओं के घनों का योग है ना, प्राकृत संख्याओं का, तो इसमें भी वापस फॉर्मूला लगा दो। छियासठ की, छियासठ का स्क्वायर करना है। अब छियासठ का स्क्वायर कैसे करेंगे सुनिएगा।
दो अंकों की संख्या है तो इकाई अंक का वर्ग करिएगा, इकाई अंक का वर्ग करिएगा, छः का वर्ग हो जाएगा छत्तीस, तीन अपने पास रख लो, छः की छः से गुणा करो, छः की छः से गुणा करेंगे छत्तीस, छत्तीस का डबल करना है, बताया था पहले वाले वीडियो में, छत्तीस का डबल करना है, बहत्तर आएगा, बहत्तर में तीन जोड़िएगा, बहत्तर में तीन जोड़ेंगे हो जाएगा पिचहत्तर, सात अपने पास रखिएगा, छः का स्क्वायर हो जाएगा छत्तीस, और छत्तीस में कितना जोड़ना है, छत्तीस में सात जोड़ना है, आएगा तियालीस, मतलब चार हज़ार तीन सौ छप्पन आएगा। इसमें से माइनस करना है दो की घात तीन का मतलब आठ गुणा, देखो एक से लेकर के पाँच तक की संख्याओं के घनों का योग है, तो अंतिम मान है पाँच, पाँच गुणा छः, पाँच गुणा पाँच प्लस एक छः बट्टा दो का स्क्वायर, मतलब चार हज़ार तीन सौ छप्पन माइनस आठ गुणा दो का भाग जा रहा है छः में, कितना आएगा? तीन, पाँच की तीन से गुणा करेंगे पंद्रह, पंद्रह का स्क्वायर करेंगे आएगा दो सौ पच्चीस। पंद्रह का स्क्वायर कैसे आया दो सौ पच्चीस, आपको बताया था एक बार कि जिस संख्या में पंद्रह का वर्ग करना है, इकाई का अंक है पाँच, पाँच का इकाई का अंक पाँच है, और जिस संख्या के अंत में पाँच होता है उसका वर्ग करने पर लास्ट में पच्चीस आता ही आता है। इस एक को पकड़ो, इस एक से आगे क्या है, इस एक से आगे आता है दो, एक की दो से गुणा करें तो आएगा दो, मतलब पंद्रह का वर्ग होता है दो सौ पच्चीस। इस दो सौ पच्चीस की आठ से गुणा करनी है, आठ से गुणा करने का मतलब होता है तीन बार डबल करना। क्या होता है, लगातार तीन बार डबल करना। तो मैं इस 225 का डबल करूंगा तीन बार, पहली बार डबल करता हूं 225 का डबल करूंगा 450 आएगा, आएगा। फिर 450 का डबल करूंगा 900 आएगा, फिर 900 का डबल करूंगा तो 1800 आएगा। मतलब 4356 में से कितना माइनस करना है, 1800 माइनस करना है। कितना माइनस करना है, 1800 माइनस करना है। अब देखो 4356 से 1800 माइनस कर दो तो बचेगा छः पाँच, एक हासिल की ले लो तेरह, तेरह में से आठ घटाएंगे कितना बचेगा पाँच, यहाँ है तीन, तीन में से एक घटाओ बचेगा दो, मतलब पच्चीस सौ, पच्चीस सौ छप्पन आपका आंसर हो जाएगा। पच्चीस सौ छप्पन आपका करेक्ट आंसर होगा। लास्ट पॉइंट देखिएगा, लिखा हुआ है एन अंकों वाली, एन अंकों वाली प्राकृत संख्याओं की संख्या ज्ञात करना। कितने अंकों वाली, एन अंकों वाली। एन अंकों वाली प्राकृत संख्याएं कितनी होती हैं, तो फॉर्मूला है नौ गुणा दस की घात एन माइनस वन होती हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखना, एन अंकों वाली, ऐसे पूछा जाता है तीन अंकों वाली कितनी प्राकृत संख्याएं हैं कुल, चार अंकों वाली कुल कितनी प्राकृत संख्याएं हैं, दो अंकों वाली कितनी है, पांच अंकों वाली कितनी है, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ एन अंकों वाली प्राकृत संख्याओं की संख्या यदि ज्ञात करनी है तो फॉर्मूला होगा नौ गुणा दस की घात एन माइनस वन। ये फॉर्मूला याद रखना है। कितने अंकों वाली, एन अंकों वाली।
मतलब यहाँ घात पे नजर डालिएगा, n minus one लिखा है, n अंकों वाली पूछे तो n से एक कम करके घात लगानी है। जैसे मान लो पांच अंक वाली पूछे तो पांच से एक कम कर दो चार, चार घात लगानी है इसके। तो एक एग्जाम्पल लिया है मैंने, तीन अंकों वाली कुल कितनी प्राकृत संख्याएं हैं, कितने अंकों वाली, तीन अंकों वाली। तीन अंकों वाली पूछ रहा है, इसका मतलब n का मान तीन है, तो n का मान तीन इस फॉर्मूले में रख दीजिएगा, नौ गुणा दस की घात तीन माइनस एक, नौ गुणा दस की घात कितनी हो जाएगी दो, नौ गुणा दस की घात दो होता है सौ, नौ की सौ से गुणा करेंगे आएगा नौ सौ। मतलब तीन अंकों वाली कुल नौ सौ प्राकृत संख्याएं होती हैं। गिने ना, सौ, एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन, फिर चलते हैं नौ सौ निन्यानवे तक, फिर एक हज़ार में जाके वापस चार अंक आ जाते हैं। तो ये बात कर रहा है सिर्फ तीन अंकों वाली संख्याओं की कितनी प्राकृत संख्याएं हैं, तो नौ सौ प्राकृत संख्याएं हैं। अब ये पूछ रहा है दूसरा एग्जाम्पल है, सौ अंकों वाली कुल कितनी, सौ अंकों वाली कुल कितनी प्राकृत संख्याएं हैं। सौ अंकों वाली पूछ रहा है, इसका मतलब n का मान सौ है। ये n का मान सौ इसमें रखेंगे तो नौ गुणा दस की घात n minus one यानी सौ माइनस एक, बोले तो नौ गुणा दस की घात सौ माइनस एक होता है निन्यानवे, मतलब नौ गुणा दस की घात निन्यानवे। इतनी संख्याएं जो हैं वो प्राकृत संख्याएं होंगी। कुल कितने अंकों वाली, सौ अंकों वाली। आई बात समझ में? तो प्यारे विद्यार्थियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम सा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।